nios के दसवीं और बारहवीं के स्टूडेंट हैं। देखो, जिन स्टूडेंट ने अप्रैल सेशन के लिए admission ले रखा है, दसवीं क्लास के स्टूडेंट को प्रैक्टिकल में पास होने के लिए कितने मार्क्स लाने हैं और बारहवीं क्लास के स्टूडेंट को प्रैक्टिकल में पास होने के लिए कितने मार्क्स लाने हैं, तो डिटेल में समझेंगे यहाँ पे। और मेरे पास दसवीं का भी marksheet है और बारहवीं का भी marksheet है, तो यहाँ पर आपको कोई डाउट नहीं होगा समझने में और अच्छे से समझ में आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम दसवीं क्लास की बात कर लेते हैं। तो देखो, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि हमारे पास दो सब्जेक्ट ऐसे हैं जो प्रैक्टिकल टाइप के हैं। एक तो हमारे पास मैथमेटिक्स है और एक साइंस एंड टेक्नोलॉजी है। मैथमेटिक्स में हमें प्रैक्टिकल में जो मार्क्स मिले हैं वो चौदह मार्क्स मिले हैं, जो कि बीस में से है और ये पासिंग मार्क्स है और इसमें हम पास भी हो गए हैं। और साइंस एंड टेक्नोलॉजी में भी आप देख पा रहे होंगे चौदह मार्क्स हमें मिले हुए हैं प्रैक्टिकल में, ये भी बीस में से मिला हुआ है और हम पास है। लेकिन यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि nios ने आपको बोल रखा है कि जो दसवीं के स्टूडेंट्स हैं उनको प्रैक्टिकल में पास होने के लिए कोई मैंडेटरी मार्क्स लाना ज़रूरी नहीं है कि इतने प्रतिशत लाओ तभी आप दसवीं क्लास में प्रैक्टिकल में पास होगे, ठीक है। nios ने आपको ये बोल रखा है कि आपको थर्टी थ्री परसेंट लाना है। अब आपको वो कैसे लाना है ये यहाँ पर आप समझ लो, ठीक है। तो देखो, अगर आप थ्योरी में थर्टी थ्री परसेंट ला सकते हो दसवीं क्लास में, ठीक है, थर्टी थ्री परसेंट ला सकते हो, तो आपको प्रैक्टिकल देना ना देना आपकी मर्ज़ी है, टीएमए देना ना देना आपकी मर्ज़ी है। ये सिर्फ दसवीं क्लास के स्टूडेंट्स के लिए है। सिर्फ आपको कैसे भी करके अपने सब्जेक्ट में थर्टी थ्री परसेंट लाना है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि आप कहीं आप ये समझो कि प्रैक्टिकल और टीएमए का मिला के हम थर्टी थ्री परसेंट ले आते हैं और थ्योरी का एग्ज़ाम छोड़ देंगे, ऐसा नहीं हो सकता। आपको थ्योरी में थर्टी थ्री परसेंट लाना है किसी भी तरीके से, भले आप प्रैक्टिकल में फ़ेल होते हो, टीएमए में फ़ेल होते हो, nios को कोई दिक्कत नहीं है, आप पास माने जाओगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि हमें मैथमेटिक्स में मिला था तेईस, ठीक है, जो कि एक फेलिंग मार्क्स है। इन तीनों का जोड़ यानी कि टीएमए का मार्क्स इसमें जुड़ा है, प्रैक्टिकल का मार्क्स जुड़ा है और हम पास हो गए हैं, ठीक है। तो दसवीं क्लास में यही है कि आपको एक सब्जेक्ट में पास होने के लिए थर्टी थ्री परसेंट लाना होगा, ठीक है। अगर आप मान लो कि थ्योरी में कम मार्क्स लाते हो, प्रैक्टिकल भी देते हो, टीएमए भी देते हो, तो इसका बेनिफिट ये होगा कि आपका अगर थ्योरी में कम मार्क्स आए थर्टी थ्री परसेंट से, तो प्रैक्टिकल के मार्क्स और टीएमए के मार्क्स ऐड हो जाएंगे और आप पास हो जाओगे, ठीक है। मैथमेटिक्स में देख पा रहे होंगे आप तेईस नंबर मिला हुआ हमें, जो कि थ्योरी में हम फेल हैं, ठीक है। और प्रैक्टिकल में देखोगे चौदह मार्क्स है, टीएमए में हमें सात मार्क्स मिला हुआ है। टोटल जब इनका हुआ है चवालीस नंबर, तब हम पास हुए हैं, ठीक है। तो दसवीं क्लास के जो स्टूडेंट्स हैं अपने माइंड में डाल लो कि आपको पास होने के लिए प्रैक्टिकल की ज़रूरत नहीं है, प्रैक्टिकल आप नहीं दोगे, और अगर आप थर्टी थ्री परसेंट थ्योरी में ला सकते हो तो भी आप पास माने जाओगे, चाहे आप प्रैक्टिकल दो या ना दो, टीएमए दो या ना दो।
अब आप ऐसा मत समझना कि आप मिस कर दो, यानी कि आप ये सोचो कि हम थ्योरी में ही थर्टी थ्री परसेंट से ज़्यादा ले आएंगे, प्रैक्टिकल देके क्या करना है, टी एम ए दे के क्या करना है, ठीक है। तो ऐसा आपको नहीं सोचना है, टी एम ए भी आपको अच्छे से जमा कराना है बना के, प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम भी बहुत अच्छे से देना है, क्योंकि आप सबको पता है कि ये इंडिया है और 10वीं क्लास का marksheet ही देखा जाता है ज़्यादातर। जहाँ भी आप कहीं जॉब के लिए अप्लाई करोगे ना तो 10वीं क्लास की marksheet पे ही अप्लाई होता है, ठीक है। तो अच्छे मार्क्स के लिए ना आपको टी एम ए को नहीं छोड़ना है, ना प्रैक्टिकल को छोड़ना है, ठीक है। बाकी आप यहाँ पे समझ गए होंगे थर्टी थ्री परसेंट चाहिए आपको थ्योरी में। अगर आप थर्टी थ्री परसेंट ले आते हो, प्रैक्टिकल में टी एम ए में लाने की कोई ज़रूरत नहीं है, पास होते हो फेल होते हो उससे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब देखो 12वीं क्लास के स्टूडेंट्स की हम बात कर लेते हैं। देखो 12वीं क्लास के स्टूडेंट के साथ ना थोड़ा सा उल्टा है, ठीक है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे हमारे पास 12वीं क्लास का रिजल्ट है और एक सब्जेक्ट हमारे पास ऐसा था जिसमें हमने प्रैक्टिकल दिया था थ्योरी का। यहाँ पे, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ज्योग्राफी का एक सब्जेक्ट है जिसमें हमने प्रैक्टिकल दिया था और 19 नंबर आया था और ये भी एक पासिंग मार्क्स है, यानी कि थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स है ये। और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि आपको 12वीं क्लास में पास होने के लिए ना थ्योरी में थर्टी थ्री परसेंट लाना ही लाना है पास होने के लिए, प्लस आपको अलग से थर्टी थ्री परसेंट प्रैक्टिकल में भी पास होने के लिए लाना है, ठीक है। अगर आप ये सोचोगे कि थर्टी थ्री परसेंट हम थ्योरी में लाते हैं, ठीक है, या थर्टी थ्री परसेंट से ज़्यादा हम थ्योरी में ला के आप ये सोचोगे कि पास हो जाऊँ बिना प्रैक्टिकल के, तो ये पॉसिबल नहीं है। nios ने ऑफिशियली क्लियरली क्लियर क्लियरली कह रखा है कि 12th class को स्टूडेंट्स को पास होने के लिए प्रैक्टिकल में थर्टी थ्री परसेंट लाना मैंडेटरी है और थ्योरी एग्ज़ाम में भी थर्टी थ्री परसेंट लाना मैंडेटरी है, ठीक है। यहाँ पे एक केस समझो कि सपोज करो कि आप थ्योरी में सेवेंटी परसेंट ले आते हो, ठीक है, और प्रैक्टिकल में अगर आपके थर्टी थ्री परसेंट से कम है, बीस प्रतिशत, तेईस प्रतिशत, उनतीस प्रतिशत, तीस प्रतिशत है, तो उस केस में भी आपके रिजल्ट में एस वाई सी टी ही मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे देख पा रहे होंगे, यही एग्जाम्पल मैं यहाँ पर आपको समझाने आया हूँ। देखो यहाँ पर आप ज्योग्राफी एक सब्जेक्ट देख पा रहे होंगे, हमें थ्योरी में आठ नंबर मिला हुआ है जो कि थर्टी थ्री परसेंट से कम है, लेकिन प्रैक्टिकल में हमें मिला था उन्नीस नंबर जो कि हम पास है, ठीक है। लेकिन फिर भी हम इनका टोटल जब करके आए ना थर्टी थ्री परसेंट यहाँ पे देख पा रहे होंगे, टोटल थर्टी थ्री मार्क्स मिले पड़े हैं टोटल, तब भी हमें एस वाई सी टी दिया गया है। क्यों दिया गया है? क्योंकि nios का गाइडलाइंस है कि आपको थ्योरी में भी थर्टी थ्री परसेंट लाना है और प्रैक्टिकल में भी थर्टी थ्री परसेंट लाना है, ठीक है। और उसी का देखोगे यहाँ पर हमने दोबारा से एग्ज़ाम दिया था, ठीक है, एग्ज़ाम दिया था, ऑन डिमांड एग्ज़ाम दिया था ज्योग्राफी का। पहले आठ था थ्योरी में, अभी देख पा रहे होंगे इक्कीस नंबर हो चुका है, ये देख लो। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ज्योग्राफी में आठ नंबर है थ्योरी में, यहाँ पर आप देखोगे वही रिजल्ट है, ज्योग्राफी में इक्कीस नंबर है, ठीक है। और टोटल जो हमारा बना है ना छियालीस नंबर बना है, ठीक है, और तब जाके हमें पास मिला है। अदरवाइज़ यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे एस वाई सी टी मिला हुआ था।
तो यहाँ पर आप समझ गए होंगे कि 12th क्लास के स्टूडेंट को ना पास होने के लिए थ्योरी में थर्टी थ्री परसेंट चाहिए ही चाहिए और प्रैक्टिकल में भी थर्टी थ्री परसेंट चाहिए ही चाहिए, ठीक है। टीएमए का कुछ लेना देना नहीं है, टीएमए आपको परसेंटेज इंक्रीज़ करके देगा। फिर मैं वही बोलूँगा कि अगर आपको टीएमए भी नहीं छोड़ना है ट्वेल्थ में, टीएमए भी आप इतने अच्छे से बना के दो ताकि आपके मार्क्स जो है ना अच्छे से इंक्रीज हो, अच्छे खासे परसेंटेज आए। दसवीं और बारहवीं का ये दो ही marksheet होता है जिसके बेस पर आप लोग को जज किया जाता है, ठीक है। जब आप जॉब के लिए अप्लाई करोगे ना, जब मेरिट मेरिट बेस पे जब फॉर्म फॉर्म निकलती है, ठीक है, मेरिट बेस पे जब फॉर्म निकलती है ना, तो दसवीं और बारहवीं क्लास के बेस पे ही होता है। जो दसवीं क्लास के बारहवीं क्लास के ज़्यादा मार्क्स मार्क्स होते हैं ना बच्चों के, उन्हीं को मतलब वहाँ पे वो वो लोग लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप समझ गए होंगे कि आपको दसवीं क्लास में पास होने के लिए कितने मार्क्स चाहिए ये भी पता चल गया। यहाँ पे प्रैक्टिकल में कितने मार्क्स चाहिए ये भी पता चल चुका है, और ट्वेल्थ में भी आपको ये पता चल चुका होगा कि कितने मार्क्स चाहिए। तो आई होप कि आपको ये सारी डिटेल अच्छी लगी होगी, वीडियो थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। और ऐसी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। और भी कुछ पूछना है, आपके मन में कोई डाउट है तो आप मुझे comment कर देना, मैं आपको वहाँ पे रिप्लाई दे दूँगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।